दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे बादाम खाने से क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर मैं कहूँ कि बादाम खाने से कुछ नहीं होता है, ये बात गलत है। कुछ तो होता है, तभी तो सभी लोग सलाह देते रहते हैं, आपकी दादी, आपकी मम्मी, आपके रिश्तेदार, बेटा चार बादाम सुबह सुबह ज़रूर खाया करो। तो दोस्तों, आज के वीडियो में ना हम लोग बादाम खाने के फ़ायदे और नुकसान दोनों के बारे में जानेंगे एंड इसको खाने का समय, सही समय क्या है और हमें दिन में कितने बादाम खाने चाहिए ना, ये बहुत ही सस्पेंस वाली बात होती है, बहुत लोग पूछते रहते हैं। तो आज सारी बातों को मैं क्लियर करने वाली हूँ, आपको बादाम से जुड़ी बहुत ही अच्छी जानकारी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर, मैं हूँ आपकी दोस्त Shruti Gupta. आज का वीडियो बहुत ही जानकारी भरा होने वाला है, इसलिए पूरा देखना, स्किप मत करना, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना और पहली बार चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। यार बादाम तो हम सभी ने देखा है, ये बात तो सच है, तो बादाम कैसा दिखता है ये बताना शायद आप लोग का टाइम खराब करना है। तो दोस्तों पॉइंट पे आते हैं कि बादाम हमारे सेहत के लिए कितना अधिक फायदेमंद है। बादाम में iron, calcium, phosphorus, vitamin E, carbohydrate, potassium और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर को ताकतवर बनाता है। साथ ही दोस्तों बहुत सारी बीमारियों से हमारे शरीर को बचाता है। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं बादाम के कुछ बेहतरीन फायदे। आपको बादाम खाने की सलाह देने वाले सबसे पहले यही कहते हैं कि बादाम खाओ, आपका दिमाग तेज होगा। जी हाँ दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है और बच्चे बच्चे बादाम की ये खूबी जानते हैं। दिमाग के स्वास्थ्य के लिए बादाम की गुणवत्ता को देखते हुए इसे दिमाग के लिए सर्वोत्तम आहार माना गया है। इसमें मौजूद विटामिन ई न केवल आपके दिमाग की सतर्कता को बढ़ाता है, साथ ही आपकी याददाश्त को भी बनाए रखता है। यही नहीं, बादाम में जिंक भी भरपूर मात्रा में होता है, जो दिमाग की कोशिकाओं को हानिकारक आक्रमणों से बचाता है। और इसमें पाया जाता है विटामिन बी सिक्स, जो दिमाग की कोशिकाओं की मरम्मत करने में सहायता करता है। जी हाँ दोस्तों, तो इसलिए आपको बादाम खाना आज ही स्टार्ट करना चाहिए और आपके बच्चों को भी बादाम खाने के लिए ज़रूर देना चाहिए। अनेक पोषक तत्वों से प्रचुर बादाम वजन घटाने में बहुत अधिक सहायक है। अगर आप थोड़ा सा भी बादाम खाते हैं तो आपका पेट बहुत जल्दी भर जाता है, जिससे आप ज़्यादा खाना नहीं खाते। साथ ही इसमें जिंक और विटामिन बी की मौजूदगी जो होती है, जिसकी वजह से आपका मन शुगर खाने का कम होता है। अगर आप चार हफ्तों तक लगातार बादाम खाएंगे ना, तो आपके वज़न में काफ़ी हद तक सुधार आएगा। दोस्तों, अगर ना आप कब्ज की प्रॉब्लम से जूझ रहे हो ना, तो आज ही आप बादाम खाना शुरू कर दीजिए। इसके लिए बस आपको क्या करना है, रोज़ाना आपको चार से पाँच बादाम खाने और बहुत ढेर सारा पानी पीना है। जी हाँ, दिन में काफ़ी पानी पीना है, जिससे आपका कब्ज की जो प्रॉब्लम है ना आपकी, वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, कालन नाम का एक कैंसर होता है, जिसकी संभावना भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। साथ ही आपको सीने में जलन की जो प्रॉब्लम होती है उसको भी दूर करने में ये बहुत अधिक सहायक है, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में तेल मौजूद होता है, जिसकी वजह से सीने की जो जलन है वो कम हो जाती है। दोस्तों, जो बादाम का तेल होता है ना, अगर हम उसकी मालिश करते हैं तो उससे हमारी हड्डियां भी मजबूत होती है। हड्डी के स्वास्थ्य के लिए दो पोषक तत्व अत्यंत आवश्यक होते हैं, फास्फोरस और कैल्शियम, और बादाम में दोनों ही अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें मैग्नीशियम मैग्नीज और पोटेशियम भी होता है, जो स्वस्थ और मजबूत हड्डियों के लिए महत्वपूर्ण है। अगर आप घुटनों के दर्द से परेशान हैं और कोई भी अन्य हड्डी के रोग से परेशान है तो आपको रोज़ाना साबुत बादाम खाने चाहिए या फिर आप बादाम को दूध के साथ भी पी सकते हैं। छोटे बच्चों की मालिश में आपको बादाम के तेल का इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे उनकी हड्डियाँ मजबूत बनती है। बादाम हमारे स्किन के लिए भी, हमारी त्वचा के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बादाम न केवल त्वचा को पोषित, सुंदर, जमा और झुर्रियों से मुक्त रखता है, बल्कि त्वचा के रंग को भी निखारता है। इसके तेल से त्वचा की मालिश करने से सनबर्न और अन्य त्वचा संबंधित विकारों को कम किया जा सकता है। अच्छी बात तो यह है कि बादाम के तेल से अगर हम मसाज करते हैं तो आपकी त्वचा तेलीय नहीं बनती और ना ही आपके स्किन पर पिंपल्स आते हैं। एक बादाम अनेक बालों की समस्याओं को हल कर सकता है, चाहे वो बाल झड़ने की समस्या हो या फिर रूसी की। बादाम विटामिन ई, बायोटीन, मैग्नीज, तांबा, फैटी एसिड जैसे बालों के लिए अनुकूल पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। बादाम में पाया जाने वाला जिंक बालों को झड़ने से बचाता है और उन्हें मजबूत और घना बनाता है। इसके तेल से मालिश करने से आपके बाल सुनहरे व लंबे भी होते हैं और लेवेंडर के तेल के साथ मिलाकर सिर की मसाज करने से दो मुँहे बालों की समस्या खत्म हो जाती है और रूसी भी दूर हो जाती है और बालों के झड़ने की समस्या बंद हो जाती है। बादाम खाने से आपका कोलेस्ट्रॉल कम रहता है और डायबिटीज़ के मरीज़ के लिए बादाम ना बहुत ही बढ़िया स्नैक्स है। तो अब हम लोग जान लेते हैं कि बादाम को खाना कैसे है और इसके खाने का सही समय क्या है। दोस्तों, अगर आपको बादाम खाना है तो आपको बादाम भिगो कर ही खाने होंगे, क्योंकि जो बादाम की तासीर होती है ना वो गर्म होती है। गर्म होने की वजह से हम इसका ज़्यादा सेवन नहीं कर सकते। आपको चार से पाँच ही बादाम खाने होते हैं, ठीक है। और इसको भिगो के खाने से क्या होता है कि इसका छिलका जो है वो बहुत ही आसानी से उतर जाता है और छिलके में टैनिन नाम का एक तत्व पाया जाता है, जिसकी वजह से पोषक तत्व पूर्ण रूप से अवशोषित हो जाता है। इसलिए बादाम को भिगोकर छिलका उतार कर ही खाना चाहिए। बादाम को अगर आप सुबह के टाइम खाते हैं तो ये ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि जब हम उसे खाते हैं सुबह के टाइम तो हमारा जो पेट है वो भरा भरा रहता है और सारा दिन हम कुछ अनावश्यक खाने का हमारा मन नहीं होता, चीनी वगैरह, शुगर वगैरह ज़्यादा लेने का मन नहीं होता, जिससे आपका वज़न भी कम होता है और आप स्वस्थ भी रहते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर सुबह के टाइम आप बादाम खाते हैं तो आपकी पाचन क्रिया में भी काफ़ी हद तक सुधार आता है। तो इसलिए हमें बादाम सुबह के टाइम खाना चाहिए और आपको चार से पाँच बादाम ही खाने चाहिए, भिगो के खाना चाहिए। साथ ही हम इसके नुकसान भी जा, जान लेते हैं कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि बादाम की तासीर गर्म होती है तो कच्चे बादाम तो हमें खाना नहीं है, ये आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। और हाँ दोस्तों, आपको बता दूं 100 ग्राम बादाम में 12 ग्राम फाइबर पाया जाता है। यदि ज़्यादा बादाम आप खा लेंगे तो आपको डायरिया की प्रॉब्लम हो सकती है। इसमें विटामिन ई अधिक होता है, जिससे सिर दर्द की भी समस्या हो सकती है। बादाम में यदि हल्का सा भी कड़वापन है तो ये आप में एक तरह का एसिड आपके शरीर में पैदा करेगा, जिससे श्वास संबंधी या सांस लेने संबंधी समस्या भी हो सकती है। तो ये हैं बादाम के कुछ साइड इफ़ेक्ट। बादाम भाई आपको बता दें, किसी भी चीज़ के अति करोगे तो वो नुकसानदेह है। हर चीज़ की एक खाने का तरीका होता है, हमें उतना ही खाना है। और हाँ, बच्चों को कभी भी बहुत ज़्यादा मात्रा में बादाम नहीं देना है, चार से पाँच बहुत ज़्यादा होते हैं, आपको भी इतना ही खाना है, ठीक है। दिन में आप सुबह के टाइम खाइए और स्वस्थ रहिए। दोस्तों ये थे बादाम खाने के कुछ फ़ायदे और नुकसान, साथ इसका खाने का सही तरीका। I hope ये आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल हो। यूजफुल हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना। एंड कोई भी जानकारी मुझसे मिस हो गई हो या आप कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना एंड पहली बार चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।